हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? मेरा नाम दीपेंद्र है। स्वागत है मेरे ऑनलाइन पाठशाला जिसका नाम है एग्जाम सुपर संडे। तो फ्रेंड्स, पिछले सेशन में हम लोगों ने पढ़ा था अरुणाचल प्रदेश के बारे में, नागालैंड के बारे में। आज हम पढ़ेंगे मणिपुर के बारे में। ठीक है फ्रेंड्स, तो मणिपुर पूर्व, उत्तर पूर्वी राज्य है, अर्थात पूर्वोत्तर राज्य है। इसकी स्थापना 20 जनवरी 1972 को हुई थी। कब हुई थी? 20 जनवरी 1972 को हुई थी। ठीक है, 20 जनवरी 1972 को हुई थी। ये पहले उत्तर पूर्वी, ये एक पूर्वोत्तर राज्य पहले असम का एक पार्ट माना जाया करता था। ठीक है, मैं पिछले सेशन में बता चुका हूँ कि असम जो है एक बृहत राज्य था। यहाँ पर जितने भी प्रदेश स्टेट बनाए गए हैं, चाहे उन्नीस सौ बहत्तर में हो, चाहे वो उन्नीस सौ तिरसठ में हो, सत्तासी में हो, पूरे जो स्टेट है पहले असम के एक संवैधानिक पार्ट होते थे, धीरे धीरे करके एक संवैधानिक प्रक्रिया द्वारा राज्य बनाए गए हैं। ठीक है, मणिपुर की स्थापना बीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को हुई है। ये उत्तर पूर्वी राज्य है। यहाँ पर eighty six percent, eighty six percent Christian ईसाई रहते हैं, अर्थात 86% ईसाई रहते हैं। ठीक है, अर्थात ईसाई बहुल राज्य है। ठीक है, मणिपुर की जो मुख्य जनजाति है, मूल निवासी हैं, वो मिताई जनजाति के हैं। किस जनजाति के हैं? मिताई जनजाति के। देखिए, मणिपुर के मुख्य निवासी या मूल निवासी मिताई जनजाति के हैं और यहाँ की जो प्रमुख भाषा है मेतीलोन है। ठीक है, कौन सी मुख्य भाषा है? मेतीलोन, जिसको मणिपुरी भाषा भी कहते हैं। इस मेतीलोन भाषा को कौन सी भाषा बोलते हैं? मणिपुरी भाषा बोलते हैं, जिसको भारत सरकार ने सन उन्नीस सौ बानवे में भारत की एक संवैधानिक प्रक्रिया के तहत संविधान की आठवीं अनुसूची में दर्ज किया गया है। ठीक है, इस मेतीलोन भाषा को आठवीं अनुसूची में, आठवीं अनुसूची में कब? उन्नीस सौ बानवे में दर्ज किया गया है। अर्थात ये मेतीलोन भाषा या मणिपुरी भाषा भारत की एक राष्ट्रीय भाषा हो गई है। ठीक है, मिताई जनजाति यहाँ की, यहाँ के मूल निवासी हैं तथा पर्वतीय क्षेत्रों में, पर्वतीय क्षेत्रों में नागा और कुकी जनजाति के लोग रहते हैं। कौन से? पर्वतीय क्षेत्रों में नागा एंड कुकी जनजाति के लोग रहते हैं। कौन सी जनजाति के लोग रहते हैं? पर्वतीय क्षेत्रों में नागा और कुकी जनजाति के लोग रहते हैं। और पौराणिक कथाओं के अनुसार यहाँ पर एक संप्रदाय, एक जनजाति पाई जाती थी जिसको विष्णु प्रिय जनजाति कहते थे। क्या कहते थे? विष्णु प्रिय जनजाति, विष्णु प्रिय जनजाति, जो आज भी imfal के आसपास पाई जाती है। हिमालय, मणिपुर का जो, मणिपुर की जो राजधानी है वो imfal है। कौन सी है? imfal.
Imphal के आसपास ये विष्णुप्रिय नाम की जनजाति पाई जाती है, ठीक है। यहाँ के मूल निवासी मिताई जनजाति के हैं। पर्वतीय क्षेत्रों में नागा और कुकी जनजाति के लोग रहते हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि मणिपुर एक नैतिक रूप से विविध राज्य है, अर्थात यहाँ पर विविध समुदाय के लोग रहते हैं, ठीक है। मणिपुर की स्थापना बीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को हुई थी, ठीक है। आ, बात करते हैं मणिपुर की, तो मणिपुर की राजधानी Imfal है, ठीक है। मणिपुर में एक झील है लोकटक झील, ठीक है। कौन सी झील है? लोकटक झील, लोकटक झील है। इस लोकटक झील में एक kebillamjao करके राष्ट्रीय उद्यान है। क्या नाम है? kebillamjao। kebillamjao राष्ट्रीय उद्यान है, जिसमें यह विश्व का एक ऐसा राष्ट्रीय उद्यान है जो फ्लोटिंग गार्डन के रूप से जाना जाता है, अर्थात तैरता हुआ उद्यान है, ठीक है। इस मणिपुर झील में एक 40 किलोमीटर वर्ग के क्षेत्र में, 40 किलोमीटर वर्ग के क्षेत्र में kebillamjao नाम का राष्ट्रीय उद्यान पाया जाता है, जो किसके लिए प्रसिद्ध है? जो एक प्रकार के संगई हिरण के संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है। किस प्रकार के हिरण के लिए? संगई हिरण, जो मणिपुर का राजकीय पशु है, ठीक है। मणिपुर का राजकीय पशु क्या है? संगई हिरण, संगई हिरण, ठीक है। ये संगई हिरण kebillamjao नाम के राष्ट्रीय उद्यान में, जो kebillamjao किसमें स्थित है? लोकटक झील में एक तैरता हुआ उद्यान है, ये संगाई हिरण पाया जाता है। इस संगाई हिरण को थामिन हिरण भी बोलते हैं, थामिन बोलते हैं। यह इसकी एक खास विशेषता है कि ये, ये एक डांसिंग डियर भी इसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Dancing deer. Dancing deer इसलिए बोलते हैं कि इस kebillamjao जो पूरा आपका दलदली क्षेत्र है, जब संगाई हिरण या थामिन हिरण अपना पैर रखता है तो एक नृत्य करता हुआ महसूस होता है, इसलिए इस हिरण को नृत्य करता हुआ हिरण या डांसिंग डियर बोला जाता है, ठीक है। ये आपका मणिपुर का राजकीय पशु है। इसी राजकीय पशु के संरक्षण के लिए संगई फेस्टिवल 2017 से संगई फेस्टिवल मनाया जाता है, जिसका उद्घाटन भारत के राष्ट्रपति महामहिम राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किया था, ठीक है, 2017 को। कौन सा फेस्टिवल? संगाई फेस्टिवल। किसके लिए पॉपुलर है संगाई फेस्टिवल? आपका थामिन हिरण या संगाई हिरण, संगाई हिरण के संरक्षण के लिए संगाई फेस्टिवल मनाया जाता है। ये आपका थामिन हिरण कहाँ पाया जाता है? kebillamjao नाम के राष्ट्रीय उद्यान की। इसकी खास विशेषता क्या है? ये एक फ्लोटिंग, फ्लोटिंग उद्यान है, फ्लोटिंग, फ्लोटिंग, फ्लोटिंग गार्डन है, ठीक है। कहाँ पाया जाता है? मणिपुर के लोकटक झील में पाया जाता है, ठीक है, मणिपुर के लोकटक झील में पाया जाता है। अब बात करते हैं यहाँ के नृत्य के बारे में। यहाँ एक विशेष प्रकार का मणिपुर नृत्य बहुत पॉपुलर है, ठीक है। मणिपुर नृत्य को भारत के आठ शास्त्रीय नृत्यों में से एक माना जाता है, जो किस संप्रदाय पर आधारित है? वैष्णव संप्रदाय पर आधारित है, ठीक है, जो राधा और कृष्ण के प्रसंगों पर आधारित राधा प्रसंगों पर आधारित है। वैष्णव संप्रदाय का एक ये नृत्य है जिसको क्या बोलते हैं, मणिपुर नृत्य बोलते हैं, और ये भारत के आठ शास्त्रीय नृत्यों में से एक है। ठीक है, अब देखिए मणिपुर के एक घाटी है जुको घाटी। क्या नाम है उसका? जुको घाटी। इस घाटी में एक विशेष प्रकार का पुष्प पाया जाता है जिसका नाम है जुको लिली। क्या नाम है? जुको लिली। जुको लिली के अलावा एक बेहतरीन, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पर फ्लावर पाया जाता है जिसको बोलते हैं सिरोही पुष्प बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सिरोही पुष्प, जिसके सात रंग होते हैं। सिरोही पहाड़ियों में पाए जाने वाला, सिरोही पहाड़ियों में, पहाड़ियों में क्या पाया जाता है? सिरोही लिली पाया जाता है जिसके सात रंग हैं। इसको माइक्रोस्कोप का देखने पर इसमें सात प्रकार के रंगों का एक समावेश पाया जाता है इस लिली में। कहाँ पाया जाता है? सिरोही पहाड़ियों में पाया जाता है। ठीक है, अब मणिपुर के अंतर्गत एक और बहुत इंपॉर्टेंट है, नाम है, आपने नाम सुना होगा इरोम शर्मिला। ठीक है, नाम सुना होगा इरोम शर्मिला। इन्होंने सत्रह साल तक, सत्रह साल तक भूख हड़ताल किया था। किसके खिलाफ किया था? एक मिलिट्री में, मिलिट्री को एक छूट दी जाती है, एक रूल है मिलिट्री का जिसका नाम है AFSPA, armed force special act. AFSPA के खिलाफ, मिलिट्री के इस रूल के खिलाफ, इस नियम के खिलाफ, इस छूट के खिलाफ इरोम शर्मिला ने सत्रह साल तक भूख हड़ताल किया था। ठीक है, कौन सा रूल है? आपसा, आर्मी फोर्स या आर्म्ड फोर्स स्पेशल एक्ट। ठीक है, इस एक्ट के तहत आपके जो डिस्टरबेंस राज्य होते हैं, डिस्टरबेंस इलाका होता है, तो मिलिट्री को एक पावर दिया जाता है इस रूल के according, armed force special act के अकॉर्डिंग, कि किसी भी व्यक्ति को वो गिरफ्तार कर सकती है या फायरिंग खोल सकती है। ठीक है, इस रूल के खिलाफ इरोम शर्मिला ने सत्रह साल तक भूख हड़ताल किया था। और एक नाम बहुत पॉपुलर है मणिपुर में जिसका नाम है एमसी मैरीकॉम। क्या नाम है? MC Mary Kom. MC Mary Kom ये बॉक्सर हैं। ठीक है, छह बार की वर्ल्ड चैंपियन थी और आपकी ओलंपिक खेलों में सिल्वर मेडल भी, ब्रॉन्ज मेडल भी जीता था। ठीक है, तो देखिए मणिपुर में एक सबसे खास बात यह है कि मणिपुर में विश्व का पहला जो पोलो का खेल हुआ था मणिपुर में ही हुआ था। अगर क्वेश्चन आ जाए कि विश्व में सबसे पहले पो, पोलो खेल, जो घोड़े पर एक हॉकी जैसा खेल होता है पोलो पर, पोलो, वो खेल सबसे पहले विश्व में कहाँ खेला गया है, तो वो मणिपुर में ही खेला गया है। ठीक है, मणिपुर में, मणिपुर में ही बराक नदी निकलती है, बराक घाटी से। कौन सी नदी? बराक नदी।
बराक नदी कहाँ से निकलती है? बराक घाटी से। मणिपुर में बराक नदी निकलती है। किस घाटी से निकलती है? बराक घाटी से निकलती है, ठीक है, बराक नदी। इरोम शर्मिला हम लिया है। इसके बाद यहाँ पर हमने पिछले फर्स्ट सेशन में हमने पढ़ा था कौन सी यहाँ पर पहाड़ी पाई जाती है? ईस्ट मणिपुर, ठीक है। यहाँ पर कौन सी पहाड़ी पाई जाती है? ईस्ट मणिपुर, ईस्ट मणिपुर अर्थात पूर्वी मणिपुर हिल्स पाई जाती है, ठीक है। यहाँ पर एक और पहाड़ियों की श्रृंखला पाई, पाई जाती है जिसको बोलते हैं लैमाटोल रेंज। क्या लैमाटोल रेंज, दोनों याद कर ले, कर लीजिएगा। एक पहाड़ी कौन सी है? ईस्ट मणिपुर हिल्स पाई जाती है, दूसरी सीरीज पाई जाती है लैमाटोल हिल्स पाई जाती है, ठीक है। बराक घाटी से बराक नदी निकलती है, ठीक है। इरोम शर्मिला हमने पढ़ लिया है, एमसी मैरीकॉम हमने पढ़ लिया है, इसके बाद संगाई महोत्सव हमने पढ़ लिया है, ठीक है। तो ये सब टॉपिक मणिपुर के बारे में है, नोट कर लीजिएगा, लर्न कर लीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं अगले सेशन में। अगले सेशन में हम मैं पढ़ाऊंगा आपको मिजोरम के बारे में, ठीक है। इसके बाद हम क्लॉकवाइज चलेंगे। मैंने पढ़ा दिया अरुणाचल प्रदेश पढ़ा दिया है, नागालैंड पढ़ा दिया है, मणिपुर पढ़ा दिया है, मिजोरम पढ़ा दिया है। इसके बाद मिजोरम पढ़ाऊंगा मैं, त्रिपुरा, मेघालय, असम, ये सब पढ़ाएंगे, ठीक है। पूर्वोत्तर भारत पूरा खत्म करेंगे state by state. Okay, thank you. मिलते हैं अगले सेशन पर। नमस्कार, तब तक के लिए।